हेलो गाई इस आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि छोमारा ओपो F23 5G फोन है तो ओपो F23 5G फोन की सेटिंग्स पे जाकर जोमारे फोन में options आता है कि कैसे आप फोन की सेटिंग्स पे जाकर caller ID को enable कैसे कर सकते हैं और इसका आप यूज कैसे कर पाएंगे तो आज हम वी सब्सक्राइब करें और साथ मेल आइकन दभाने न भूलें तो वीडियो पर आप देख सकते हैं आप कि फॉन के अईकन से कुछ इस तरीके से शो हो रहे हैं तो आपको स्वाइप करना है स्वाइप कर दी और आइकन से उपन जाना ऑगा पर स्वेटिंग्स wanna KKner करते हैं आपको फालराइड् Patienten आइकंज पे चले आने इस पे जा कर आपने फोन में आप कालर इडी को पर सकते हैं या Though जी झाउरक करते हैं सब्सक्राइब बैक करना है यहां से जो भी caller ID होती है इसको इनेबल यहां से कर सकते हैं simply इसके टैप करना और जो भी calling ID आपके phone में नेबल हो जाएगी इसका आप यूज कर सकते हैं और calling sara को इनेबल करके यूज कर पाएंगे तो इस तरी से भी caller ID को इनेबल कर सकते हैं filter spam calls option और इसका भी यूज कर सकते हैं simply इसका यूज करके जो भी spam calls वह रहां होती है इसको इनेबल कर पाएंगे और यूज कर पाएंगे जब आप इसका यूज कर नहां चाहते हैं तो इस तरी से caller ID को इनेबल कर सकते हैं ौपो f 23 5G फोन में और caller ID को नेबल कर सकते हैं जैसे आर आपके पास यह options आज आता है देख सकते हैं कि इसका भी यूज़ कर सकते हैं इसके जरी जो भी callings होते हैं इसको अनौंस कर सकते हैं और आप आप नेवर पेकर देते हैं तो कोई भी कॉल से आपके अनॉंस नहीं होगी और आपको बता देगी तो इस तरह से कॉलर एडी को नेबल कर सकते हैं होपो एफ 23 5G फोन में तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें थैंक यू वीडियो को शेयर करें तो वीडियो अचले है एगी तो